तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप से डिस्कस करने वाला हूँ MSE Applied Physics Course के बारे में सबसे पहले मैं आप से डिस्कस करने वाला हूँ कि MSE Applied Physics का कॉर्स आखिर क्या होता है इसमें किस परकार के सब्जेक्ट्स होते हैं आखिर जया कोर्स कितने वरश का कोर्स होता है इस कोर्स का eligibility criteria क्या है और अंत में दोस्तो मैं आप से जोव प्रफाल्स के बारे में आप से मैं डिस्कस करने वाला हूँ की आज की वीडियो में मैं आप से डिस्कस करने वाला हूँ MSE Applied Physics कोर्स के बारे में और दोस्तों अगर आपने ट्वेलफ्त जहां graduation की class को पास कर लिया है और अगर आपको जहे जानना है कि ट्वेलफ्त जहां graduation की class को पास करने के बाद आखिर कौन कौन से कोर्स होते हैं तो मैंने उन वीडियो का link इस वीडियो के description में दे दिया है आप इस वीडियो के खत्म उने के बाद उन वीडियो को भी जरूर देखियेगा तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे बेले में आपसे डिस्कस करने वाला हूँ MSC Applied Physics कोर्स के बारे में तो MSC का मतलब होता है Master of Science और MSC Applied Physics का जो कोर्स है वो एक post graduate level की degree का कोर्स होता है तो इस कोर्स के मादर में से आप एक deep research करते हो जिसमें आपको physics की field से जूड़ी काफी सारे topics जैसे की electromagnetic, crystal physics, modern optics, physics of semi-retory devices एक सेक्टरा चीज़े students को study करवाई जाती हैं तो अगर आप इस field में आप interest रखते हो तब तो आपको जैकोर्स आपको जरूर करना चाहिए अभी आपसे मैं course duration के बारे में आपसे मैं discuss करने वालाओं की जैनी जैक course आकिर कितने वरश का course होता है तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैक course दो वरश का course होता है जिसमें कुल 4 semester होते हैं और 1 semester की जो length होती है वो दोस्तो 6 महीने तक ही होती है अभी आपसे मैं eligibility criteria के बारे में आपसे मैं discuss करने वालाओं की जैनी आप इस course में आकिर किस परकार से admission ले सकते हो तो इस course में admission लेने के लिए दोस्तों आपको जो bachelor की जो degree है उसे आपको पास करनी पड़ेगी पर जातर जो students होते हैं वो BSc Applied Physics का course पूरा करने के बाद ही इस course को करते हैं अभी आपसे मैं job profiles के बारे में आपसे मैं discuss करने वालाओं की जैनी अगर आप इस course को पूरा कर लेते हो आपको किस परकार की job मिल सकती है तो दोस्तो आप lab supervisor बन सकते हो आप researcher बन सकते हो इसके इलावा दोस्तो आप जो teacher की जो job उसे भी आप हासिल कर सकते हो तो जैसे अब आपकी personal skill और knowledge के उपर depend करता है कि आपको कौन से sector में आपको job मिल सकती है अभी आपसे मैं subjects के वारी में आपसे मैं discuss करने वाला हूँ कि जैने आप इस course में आखर किस परकार के जो subjects होते हैं वो आप study करते हो तो इस course में आप mathematical, physics, electromagnetic theory, electronics, laser and applications, electron optics, etc. topics और subjects आप इस course के दोरान आप study करते हो और भी इस course में कई सरे subjects होते हैं जो आपको इस course के दोरान आपको करवाई जाते हैं और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कई उनिवस्टी जोर कोलेज के slayvers के हिसाफ से जैजो subject हैं वो different भी हो सकते हैं तो दोस्तो इस बीडियो में मैंने आपसे MSC Applied Physics course के वारे में आपसे मैंने इस बीडियो में discuss किया है मुझे लगता है कि आपको इस बीडियो के बादम से काफी अच्छी जानकारी आपको प्राफ्त हुई होगी और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई doubt है तो दोस्तो आप नीचे मुझे comment box में comment करके पूछ सकते हो नहीं तो आपको इस बीडियो के description में और भी कई सारे courses के वारे में बीडियो मिल जाएंगी आप उन्हें वांजा कर भी देख सकते हो तो अन्त में दोस्तो अभी आपको जै वीडियो केसी लगी अगर आपको जै वीडियो पसंद आईए तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना धन्यवाद